हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस video में हम सिंप्लीफाई के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस video को। तो सबसे पहले हम देखते हैं, अगर हमें इस तरीके का क्वेश्चन दिया हो और उसको सिंप्लीफाई करना हो तो कैसे किया जाता है। क्वेश्चन हमारा है four by five divided by seven by fifteen into eight by nine. ठीक है, तो यहाँ पर हम bodmas वाला रूल अप्लाई करेंगे। bodmas, तो यहाँ ब्रैकेट तो है ही नहीं। ठीक है, तो सबसे पहले हम डिवाइड करेंगे फिर मल्टीप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले इन दोनों को हम सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो डिवाइड को सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, पहला फ्रैक्शन सेम रहेगा, फिर ये इंटू का निशान हो जाएगा और ये वाला उल्टा हो जाएगा, पंद्रह ऊपर और सात नीचे आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर लास्ट में हमारे पास है एट बाय नाइन। अब देखते हैं कैंसिल हो रहा था, कैंसिल कर देते हैं। पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह। ठीक है, तो यहाँ पर गुना करेंगे, चार तिया बारह हो गया, सात एकम सात हो गया। अब इन दोनों को कर देते हैं, मल्टीप्लाई करना है तो कोई नंबर कट रहा है तो काट देते हैं, तीन से काटा ये और ये चार, तो चार अट्ठे बत्तीस हो गया और सात तिया इक्कीस हो गया, तो बत्तीस बटे इक्कीस इसका आंसर होगा। अब अगला देखते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन सेम है, बस थोड़ा सा चेंजेस है। चार बटे पाँच, four by five of seven by fifteen divided by eight by nine. ठीक है, तो हमारे पास जो bodmas होता है, ठीक है, तो यहाँ पर bodmas के बाद हमारा ब्रैकेट होता है order, divide, multiply, addition, subtraction. तो यहाँ पर सबसे पहले ये जो ऑफ है इसको हमें सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, डिवाइड उसके बाद होगा, तो सबसे पहले हमें इसे सॉल्व करना है और इसका मतलब क्या होता है, फोर बाय फाइव ऑफ की जगह मल्टीप्लाई आएगा सेवन बाय फिफ्टीन। ठीक है, और लास्ट में डिवाइड बाय एट बाय नाइन है, तो इसको करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस बटे पिचहत्तर हो गया, डिवाइडेड बाय आठ बटे नौ हो गया। अब डिवाइड करेंगे तो पहला फ्रैक्शन सेम रहेगा, ठीक है, अगला वाला चेंज हो जाएगा, नौ ऊपर और आठ नीचे, तो इसको काट देते हैं, चार दूनी आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, फिर इसे काटे तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह। अब नहीं कट रहा है तो मल्टीप्लाई करेंगे, सात तिया इक्कीस हो गया, पच्चीस दूनी पचास हो जाएगा। ठीक है, तो ये इसका आंसर होगा। अगला हमारे पास है one by two of three by four into one by two divided by two by three. तो सबसे पहले हमें पता है कि bodmas अप्लाई करेंगे तो ये ऑफ वाला सॉल्व करना पड़ेगा, तो ये आएगा one by two into three by four. ठीक है, बाकी को भी हमने बिल्कुल सेम लिख दिया है।
टू बाय थ्री। अब इसको करेंगे तो आएगा तीन बट्टे आठ गुना एक बट्टे दो डिवाइडेड बाय दो बट्टे तीन। अब डिवाइड करना है तो ये हमारा डिवाइड हो रहा है तो ये तो सेम रहेगा, तीन बट्टे आठ इंटू पहला फ्रैक्शन सेम इंटू तीन ऊपर आएगा, दो नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इसको करेंगे हम आगे सॉल्व, तो तीन बट्टे आठ गुना तीन बट्टे चार हो गया, सामने सामने मल्टीप्लाई नौ और ये बत्तीस, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है six plus bracket four by three plus three by four minus one by three. तो सबसे पहले हमें ब्रैकेट सॉल्व करना पड़ेगा, ये सबसे अंदर वाला, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो अगर मैं यहाँ पर सॉल्व कर लेता हूँ, थ्री बाय फोर है माइनस वन बाय थ्री है, तो यहाँ एलसीएम लेंगे तो बारह आएगा, ठीक है। तो ये तो बारह हो जाएगा, तीन से तीन को करेंगे तो नौ, चार को एक से करेंगे तो चार, तो इसको सॉल्व करके आएगा हमारा पाँच बट्टे बारह, ठीक है। तो सिक्स प्लस ये फोर बाय थ्री प्लस इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास पाँच बट्टे बारह आ रहा है, तो ये लिख दिया, ठीक है। अब ये वाला ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो बारह आएगा, तो यहाँ हम मल्टीप्लाई कर देंगे चार से, तो ऊपर भी चार से, तो सिक्स प्लस ये हो जाएगा हमारा सोलह बट्टे बारह प्लस पाँच बट्टे बारह, तो आएगा सिक्स प्लस दोनों को जोड़ा ऊपर वालों को, तो ये हो जाएगा इक्कीस बट्टे बारह, कट रहा है तो काट देते हैं, तीन चौक बारह, तीन सत्ते इक्कीस, तो six plus seven by four. अब यहाँ एलसीएम लेंगे तो चार ही आएगा, तो इसको गुना करेंगे चार से, तो ऊपर भी चार से, सात चौक छः चौक चौ छः चौक चौबीस हो गया, प्लस सात, तो ये हो जाएगा इकतीस बट्टे चार, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करेंगे। उम्मीद है आपको हमारा video पसंद आया होगा। Thank you.